तो गैस इस वीडिो में हम बात करेंगे मोटो ला के निूव अपकमी स्मार्ट फॉन की जो कि जल्दी ही आपको मारकेट में देखने को मिलने वाला है in fact दोस्तों Moto Ola के एक नहीं वलकि दो नए स्मार्ट फोन आने वाले हैं जिसमें एक Moto E स्रीच का और दूसरा Moto G स्रीच का होगा फिलाल Moto Ola के दो फोन लीक हुए हैं जिसमें पहला है Moto E7 Plus और दूसरा है G9 Plus लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे Moto G9 Plus के बारे में जो कि इस स्रीज का best smartphone होने वाला है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इस phone की सबी specs की साथ ही बात करेंगे इस phone की price and launch date के बारे में तो दोस्तो स्वागत है आपका टैक रोच पर जानकारी के लिए वीडियो में अंट तक बने रही है और अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजी ताकि आपको कुछ टैक वीडियोच मिलते रहे हैं तो दोस्तो आप सबको पता होगा कि मोटोला की G-series कितनी successful रही है और इसी series के साथ मैं मोटोला में मार्केट में कुछ टाइम पहले ही बपसी की थी और तब सही दोस्तो एक के बाद ये अच्छे smart phones लेके आ रही है मार्केट के अंदर इसी series के अंदर मोटोला अपना G9 Plus लाँच करने वाला है जो कि मोटो G8 Plus का ही successor होगा तो दोस्तो जल्दी से बात कर लेते हैं इस phone के specs की तो सबसे पहले अगर हम बात करें इस phone की display की तो यहाँ पर आपको 6.6 inch की LCD IPS display देखने को मिलने वाली है क्योंकि इसके side में आपको finger print scanner का support दिया गया है तो मुश्केल है आपको अपको MLD display देखने को मिले साथ ही दोस्तो इस phone के अंदर आपको 19Hz का refresh rate देखने को मिलेगा डिस्प्ले के बात दोस्तो अगर हम बात करें इस phone की performance की तो leaks के according इस phone में आपको snapdragon 730G chipset देखने को मिलेगा जो कि आपको Motorola One Fusion Plus के अंदर भी देखने को मिल चुका है snapdragon 730G chipset के साथ ही दोस्तो यह smartphone काफी अच्छा competition देगा इस price range की सभी smartphones को चाहें हम बात करें Poco X2 की या बात करें Realme 6 Pro अगर है की इसके लावा दोस्तो इसमें आपको 4GB और 6GB के दो remote देखने को मिलेंगे जो कि 64GB और 128GB storage के साथ में आएंगे जिसे आप microcard की मदद से 512GB तक बढ़ा सकते हैं अगर बात करें इसके design की तो इसके official render सामने आ चुकी है और काफी stylish design के साथ में ये smartphone आने वाला है अगर front की बात करें दोस्तों तो punch hole के साथ आने वाली display आपको इसमें देखने को मिलेगी जिसके left corner पे punch hole का design दिया गया है अगर back design की बात करें दोस्तों तो back से काफी stylish smartphone आपको देखने में लगेगा और एक new design के साथ में camera cut out आपको इस phone के अंदर देखने को मिल जाएगा कुछ और details की बात करते हैं दोस्तों तो इसके side में आपको fingerprint screen का support देखने को मिल जाएगा इसके साथ ही दोस्तों दूसरी side भी एक button दिया गया है जो कि side google assistant के लिए होने वाला है अगर दोस्तों बात करें इस phone के colors की तो इसमें आपको दो color option देखने को मिलेंगे अच्छी बात यह है दोस्तों कि इसके अंदर आपको 30W का fast charging support देखने को मिलेगा अगर next बात करते हैं दोस्तों इसके camera's की तो इसके detail भी सामने आच चुकी है और यहाँ पर आपको quad camera setup देखने को मिलने वाला है इसमें primary sensor होगा 64MP का और बागी के 3 cameras की detail दोस्तों सामने नहीं आई है बट ऐसा expected है कि यहाँ पर आपको एक ultra wide angle camera एक macro camera और एक depth sensor मिल सकता है तो दोस्तो 64MP के साथ में एक अच्छी camera quality आपको spawn कंदर देखने को मिल जाएगी अगर front camera की बात करने दोस्तों तो 16MP का front camera आपको यहाँ पर दिया जाएगा जिससे आप काफी अच्छी selfies और वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं spawn में एक और main point है दोस्तों और वो है इसका clean android experience जेहां दोस्तों आप सबको पता हुआ कि motorola के सभी smart phones में आपको android one का support देखने को मिलता है और काफी clean UI आपको spawn में देखने को मिलेगा अगर यह smart phone दोस्तों इनी specs के साथ में आता है को स्टेक वीडियो मिलते रहें मैं मिलता हूँ आपको नेस्ट वीडियो में जब तक के लिए good bye